दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Extra GK की क्लास में आज हम देखने वाले हैं टॉप 29 ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि अक्सर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और 29 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। प्यारे दोस्तों, Extra GK की क्लास रात में 9 बजे होती है, रेगुलर होती है, Only Top Study YouTube channel पर होती है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं इस वीडियो को जरूर देख लिया करें। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आंदोलन में निम्न में से किसको नरम दलीय के तौर पर नहीं जाना जाता था? <clears throat> दोस्तों, पहले क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिपिन चंद्र पाल को, यानी कि option A is the right answer. दूसरा क्वेश्चन है, प्लासी के युद्ध जो कि सत्रह सौ सत्तावन के समय में हुआ था, के समय बंगाल का नवाब कौन था? दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सिराजुद्दौला, यानी कि दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निम्न में से किस संघ शासित क्षेत्र में विधानसभा नहीं है? तीसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा लेह व लद्दाख, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से हिमालय के किस भाग को आंतरिक हिमालय के नाम से भी जाना जाता है? दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर रहेगा वृहत हिमालय या महान हिमालय, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, एलोरा की गुफाएं कहाँ स्थित है? दोस्तों, एलोरा की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? दोस्तों, राइट आंसर रहेगा औरंगाबाद, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। देखिए, अगर आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो ये मास्टर PDF ले सकते हैं, मात्र एक सौ सत्तर रुपये की ये PDF है और इस PDF के अंदर आपको सभी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स मिल जाते हैं। प्यारे दोस्तों, मात्र एक सौ सत्तर रुपये में ये सारे सब्जेक्ट आपको लाइफ टाइम के लिए मिल जाएंगे। PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, या फिर आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे Message करके भी PDF को प्राप्त कर सकते हैं। छठा क्वेश्चन है, खाना पकाते समय एक चुटकी नमक डाल देने, डाल देने से सब्जियां कम समय में पक जाती है, क्योंकि? क्योंकि दोस्तों जल का क्वथनांक बढ़ जाता है, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। <clears throat> सातवां क्वेश्चन है, नीलम और रूबी किसकी प्राकृतिक किस्में हैं?
दोस्तों राइट आंसर रहेगा एल्युमिनियम ऑक्साइड की, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। आठवां क्वेश्चन है, ऋग्वेद के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? देखिए, यह सबसे प्राचीन वेद है। इसमें पहला और दसवां मंडल सबसे बाद में जोड़े गए हैं। ऋग्वेद के अनेक बातें ईरानी ग्रंथ अवेस्ता में सॉरी से मिलती है। तो यहाँ पर अगर बात की जाए तो सभी दोस्तों इसमें सत्य हैं। तो right answer is option D, ये आपको याद रखना है। नौवां क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य को चीनी का कटोरा कहा जाता है? राइट आंसर उत्तर प्रदेश हो जाएगा, यानी कि नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों डी रहेगा। दसवां क्वेश्चन है, चौसा के युद्ध में हुमायूं को किसने हराया था? दोस्तों राइट आंसर रहेगा शेरशाह सूरी ने, यानी कि दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, बड़ा इमामबाड़ा कहाँ स्थित है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा लखनऊ में, यानी कि ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। बारहवां क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने से संबंधित प्रावधान भारतीय संविधान के निम्न में से किसके एक भाग के रूप में उल्लेखित है? राइट आंसर रहेगा राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के। बारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, राज्यपाल के अभिभाषण का अर्थ है। दोस्तों राइट आंसर रहेगा विधानमंडल के दोनों सदनों के संयुक्त बैठक में दिया गया भाषण। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? दोस्तों सही उत्तर रहेगा साहित्य के क्षेत्र में, यानी कि right answer is option A. Question number fifteen है, गुजरात विजय की याद में अकबर ने किसका निर्माण करवाया था? दोस्तों राइट आंसर रहेगा बुलंद दरवाजे का, यानी कि पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। सोलहवां क्वेश्चन है, काला सीसा किसे कहा जाता है? तो सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर इज ग्रेफाइट को दोस्तों, यानी कि option A is the right answer. सत्रहवां क्वेश्चन है, एशिया तथा उत्तरी अमेरिका किसके द्वारा पृथक होते हैं?
दोस्तों सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बेरिंग जल जलडमरू मध्य, यानी कि सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। अट्ठारहवां क्वेश्चन है, जीवाश्म यानी कि फोसिल नेशनल पार्क निम्न में से कहाँ अवस्थित है? अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मध्य प्रदेश में, यानी कि C is the right answer. उन्नीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन राज्यपाल के बारे में गलत है? दोस्तों राज्यपाल पद के लिए आयु तीस वर्ष होनी चाहिए, यह गलत है। राइट आंसर is सी। बीसवां क्वेश्चन है, नेपाल में गंडक नदी को किस नाम से जाना जाता है? तो सप्त गंडकी या फिर नारायणी के नाम से। तो यहाँ पर ए और बी दोनों ही सही आंसर रहेगा। बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। इक्कीसवां क्वेश्चन है, अजंता की गुफा कहाँ स्थित है? राइट आंसर रहेगा औरंगाबाद में, यानी कि इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर 22 है 1921 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में चितरंजन दास को अध्यक्ष चुना गया था, लेकिन उसके जेल में होने के कारण अध्यक्षता किसने की थी? दोस्तों राइट आंसर रहेगा हाकिम अजमल खान ने, यानी कि बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। तेईसवां क्वेश्चन है, अजमेर में किस सूफी संत की दरगाह है? तो अजमेर में दोस्तों किस सूफी संत की दरगाह है? तो राइट आंसर रहेगा मोइनुद्दीन चिश्ती की। तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। चौबीसवां क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी ट्रेन चलती है? राइट आंसर रहेगा समझौता एक्सप्रेस, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा चौबीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। पच्चीसवां क्वेश्चन है, दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा शाहजहां, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। छब्बीसवां क्वेश्चन है, फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया था? दोस्तों फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया था? तो राइट आंसर रहेगा अकबर ने, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा छब्बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, लोकलेखा समिति में लोकसभा एवं राज्यसभा के क्रम कितने कितने सदस्य होते हैं?
तो राइट आंसर रहेगा पंद्रह व सात, यानी कि C is the right answer. अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, निम्न में से किस संवैधानिक संशोधन के माध्यम से शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार बनाया गया? दोस्तों अट्ठाईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा छियासीवें संविधान संशोधन के तहत, यानी कि B is the right answer. उनतीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदियां डेल्टा बनाती है? देखिए महानदी डेल्टा बनाती है, गोदावरी भी डेल्टा बनाती है, कृष्णा भी और कावेरी भी, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर रहेगा वो हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। तो इसमें आपको ट्वेंटी नाइन क्वेश्चंस मिले हैं। ट्वेंटी नाइन में से कितने क्वेश्चंस के आंसर आप लोगों ने सही किए कमेंट बॉक्स में बताइएगा। एलोरा की गुफाएं कहाँ स्थित है, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है, इसका भी आंसर सभी स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। देखिए Only Top Study ऐप को Download नहीं किया <coughs> सॉरी, तो Download कर लीजिए, फाइव स्टार की रेटिंग करिएगा, उसके बाद में आपको यहाँ से रेगुलर PDF मिलती रहेगी। देखिए मास्टर PDF लेनी है किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ये सारे सब्जेक्ट आपको मिल जाएंगे एक ही मास्टर PDF के अंदर और मात्र एक सौ सत्तर रुपये की ये PDF है। प्यारे दोस्तों इसमें आपको कंप्लीट सिलेबस मिलने वाला है। इस PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है और हमारे व्हाट्सअप नंबर पे Message करने से भी मिल जाएगा। अगर आपको ये PDF लेनी है तो फटाफट ले लीजिए क्योंकि प्राइस बढ़ने वाले हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।